Dear sir madam, good afternoon, good morning, good evening, जो भी कुछ है, जो भी टाइम है, उसकी साथ आप मेरा अभिवादन स्वीकार करें। और ये video specially is dedicated to उन लोगों के लिए जो ऑफिशियल ड्यूटी से रिटायरमेंट ले चुके हैं and now looking to invest their valuable time. अब वो सिचुएशन uh, एक्चुअली अगर मैं थोड़ा सा, क्योंकि जिन लोगों के लिए मैं ये वीडियो बना रहा हूँ वो मुझसे एज में काफ़ी बड़े हैं और विद ड्यू रेस्पेक्ट uh, मेरे माइंड के अंदर आज ये थॉट आया कि मैं ये थॉट उन लोगों के साथ भी शेयर करूँ जो रिटायरमेंट के पास हैं या रिटायरमेंट ले चुके हैं। तो उन लोगों के लिए ये स्पेशली ये वीडियो, और इसको आप देखिए, अगर आपको कुछ आइडिया आए तो it will be more valuable for me, right. तो सबसे पहला पॉइंट मैं जो आपके साथ में शेयर करूंगा कि ये जो सिचुएशन है रिटायरमेंट की is almost similar to the age of जो आपकी एज थी 25 इयर्स की, राइट। जब आदमी रिटायर होता है उसकी वो सिचुएशन समझिए या उसका माइंड की कंडीशन समझिए, वो वो सिचुएशन है जैसे कि 25 साल के किसी यंग पर्सन की होती है जो अभी इधर उधर जॉब ढूंढ रहा है, जो अपना एक सोसाइटी के अंदर इन्वॉल्वमेंट चाहता है, जो अपनी कुछ डिज़ायर को फुलफिल करना चाहता है, जो अपना कुछ नया एक एडवेंचर स्टार्ट करना चाहता है। ये सिचुएशन वैसी ही है, आप बिलीव करिए, चाहे आपकी हेल्थ किसी भी आ, कैसी भी हो, आपकी फैमिली सिचुएशन कैसी भी हो, right, at the time of retirement, जब आप रिटायरमेंट के आसपास हैं या रिटायरमेंट ले चुके हैं तो फिजिकली मतलब शारीरिक रूप से और मेंटली आप चाहे कैसे भी हों, लेकिन वो सिचुएशन आप विश्वास कीजिए वैसी ही है जैसे कि एक 25 साल के लड़के की जो अब जॉब ढूंढ रहा है। वो जॉब इसलिए ढूंढ रहा है क्योंकि उसको अपनी रेस्ट ऑफ the life में जो है ना अपनी फैमिली, अपने बच्चे, अपने पेरेंट्स के लिए कुछ करना है। और आपकी सिचुएशन ये है कि आपके पास में वो सब कुछ है और यकीन मानिए कि आपका जो एक्सपीरियंस है वो कितना वैल्यूएबल होगा। आपने कोई अपनी कोई ना कोई ऐसी खूबी रही होगी जहां आप आ, लोगों के साथ में अपना एक्सपीरियंस शेयर करते होंगे। आज मैं आपको कॉल करता हूं इंटरनेट पर, आज मैं आपको इनवाइट करता हूं आपको यूट्यूब पर आने के लिए। प्लीज़ आप यूट्यूब पर आइए और जितने रेस्ट ऑफ the person या पीपल हैं लाइक you, आप उनको अपना एक्सपीरियंस शेयर करिए। आपकी लाइफ में जो भी कुछ एक्सपीरियंस रहे हैं, जो भी आपको लगता है कि आप उसको एज ए स्टोरी बोल सकते हैं, या आपने कभी किसी पर्टिकुलर फील्ड में काम किया है और उसमें आप लोगों को बता सकते हैं कि इस फील्ड के अंदर ये टेक्निकल पॉइंट्स हैं, या ये पॉइंट्स आपको ध्यान रखने चाहिए। अगर आप टीचर रहे हैं तो आप छोटे-छोटे बच्चों के लिए आप वीडियो लेक्चर तैयार कर सकते हैं, या ग्रेजुएशन के या पोस्ट ग्रेजुएशन के या रिसर्च के लिए आप उनकी हेल्प कर सकते हैं। वो टाइम आप जस्ट इमेजिन कि वर्चुअल वर्ल्ड के अंदर आपने अपने आप को खोल के रख दिया है और कितने हज़ारों लाखों लोग आपके सजेशन से, आपकी इंफॉर्मेशन से, वेल आपकी जो नॉलेज है उससे बेनिफिट उठा रहे हैं। आप बिलीव नहीं करेंगे, आपको इस पॉइंट पर जितना सेटिस्फेक्शन मिला होगा उतना वोल ड्यूरेशन के अंदर जब आपने जॉब की होगी। और ये सेंटेंस गलत भी हो सकता है लेकिन बोलने के लिए है, ये मैं इसलिए बोल रहा हूँ कि आप, मुझको विश्वास है कि आपका जो अब जो टाइम होगा और आप जो इन्वेस्ट करेंगे वो बहुत ही वैल्यूएबल होगा for the society, for the young generation, for the those people जो इधर उधर आप इंफॉर्मेशन ढूंढते हैं। आप इमेजिन करिए आपके अंदर का जो वो पर्सन है अभी भी वैसा ही यंग होगा, आप अभी भी वैसा ही कुछ कर सकते हैं। तो मेरी एक रिक्वेस्ट है, अगर आप रिटायरमेंट के पास आ चुके हैं या रिटायरमेंट ले चुके हैं तो please come on the YouTube और यूट्यूब पर आकर अपना एक्सपीरियंस शेयर करिए। आप जिस फील्ड में भी आप आपने अपना ट्वेंटी इयर्स, थर्टी इयर्स या फोर्टी इयर्स स्पेंड किया है और थोड़ा सा सोसाइटी उसका बेनिफिट ले, थोड़ा सा आप उनके साथ में इंटरेक्ट करें। और ये जैसा कि मैं पहले बोल चुका हूँ कि इतने इंजॉयबल होगा कि आपने कभी सोचा भी नहीं होगा कि भाई ऐसे भी आपकी एक फैमिली इस साइड में आपके साथ में ज्वाइन कर सकती है और इस फैमिली का जो सुख होगा, इस फैमिली को जो आप वर्चुअल वर्ल्ड के अंदर हेल्प करेंगे वो जो है वो उसको आप कभी नहीं भूल सकते। तो आपकी रिक्वायरमेंट क्या है, आ, इसके लिए आपको क्या करना होगा, यूट्यूब पर आने के लिए आपको क्या करना होगा, आपके पास में कोई पीसी पर्सनल कंप्यूटर हो, आपके पास में लैपटॉप हो या मोबाइल फ़ोन हो, स्मार्ट मोबाइल फ़ोन जिसको बोलते हैं, जिसके अंदर इंटरनेट चल जाए, जिसके अंदर यूट्यूब की फैसिलिटी हो, राइट। अगर आप ऐसा कुछ थोड़ा सा सीख सकते हैं और अपनी वीडियो बना सकते हैं, आप किसी बच्चे को बोल के अपना वीडियो रिकॉर्ड कर सकते हैं स्टार्टिंग में और उसको यूट्यूब पर अपलोड कर सकते हैं। वो दुनिया के लिए, अपनी कम्युनिटी के लिए, हम लोगों के यंग जनरेशन में जो वैल्यूज़ हैं उनको अपलिफ्ट करने के लिए आप बिलीव करिए कि बहुत ज़्यादा यूजफुल हैं। आप कहीं भी किसी एक कॉर्नर में बैठे होंगे, अपना टाइम पास कर रहे होंगे, लेकिन जब आप इस यूट्यूब पर आकर वो अपनी लाइफ के एक्सपीरियंस शेयर करेंगे तो यंग जनरेशन और जो चिल्ड्रन हैं उनको बहुत ज़्यादा बेनिफिट होगा और ये जो कम्युनिटी है आपके एक्सपीरियंस से बहुत ज़्यादा लाभ उठाएगी, उनको बहुत ज़्यादा लाभ होगा।
तो मेरी एक रिक्वेस्ट है, प्लीज़ ये सारे अरेंजमेंट करिए और जो न्यू जर्नी है, एक एडवेंचर जो आपके लिए होगा, आप उसको एंजॉय करिए। तो प्लीज़ अगर आपको कोई भी मेरी साइड से हेल्प चाहिए, you just comment below this video. और I hope कि आपके पास टाइम होगा, आपको जस्ट एक इनिशिएटिव लेना है। फॉरगेट अबाउट कि आप भूल जाइए कि आपको क्या क्या आप कैसे कहेंगे, क्या इन्फॉर्मेशन शेयर करेंगे। आप जैसे अपने बच्चों को कोई सजेशन देना स्टार्ट कर देते हैं, जैसे स्टूडेंट्स को कोई सजेशन, जैसे कोई एम्प्लॉय को सजेशन देना स्टार्ट कर देते हैं, जस्ट स्टार्ट लाइक that. आप वैसा ही स्टार्ट करिए, चाहे आप अंकल हैं, चाहे आप आंटी हैं, चाहे कोई रेस्पेक्टेड टीचर हैं। आप मेरा विश्वास कीजिए और आप YouTube पर अपनी वीडियो बनाना स्टार्ट करिए, लोगों को अच्छा अपना एक्सपीरियंस शेयर करें। तो मैं, मेरी यही प्रार्थना है और ये प्रार्थना आप स्वीकार करें, राइट। और जब आप इस प्रार्थना को स्वीकार करेंगे तो आप जिस दिन अपना पहला यूट्यूब वीडियो है वो उसको मेरे साथ में शेयर करना, मैं फर्दर उसको बाकी लोगों के साथ में शेयर करूंगा। तो इसी के साथ मैं आपको नमन करता हूँ।